नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं baat sapaat, मैं हूं आपके साथ sumit jha. baat sapaat में बात आज कर लेते हैं सियासत की। bihar की सियासत में वैसे तो कौन दोस्त कब दुश्मन बन जाए और कौन दुश्मन कब दोस्त बन जाए ये कहा नहीं जा सकता है, और ये इतिहास भी रहा है। दुश्मन दोस्त बन जाते हैं, दोस्त दुश्मन बन जाते हैं। लेकिन एक पार्टी कांग्रेस है जो कभी भी दोस्त या दुश्मन के रोल में रहे रहेगी दूसरे के रहमो करम पर ही। और उपचुनाव में कांग्रेस ने अकेले लड़कर देख लिया, आरजेडी ने जब दोनों सीटें झटक ली, हार मिली। एक बार फिर से स्थिति वही है। एम एल सी के लिए bihar विधान परिषद में स्थानीय कोटे से चौबीस सीटों के लिए चुनाव होने वाले हैं। उस चुनाव को लेकर bihar के सर्द मौसम में पारा गर्म है और महागठबंधन में फिर से तनाव है। आरजेडी कह रहा है महागठबंधन एकजुट तो है, लेकिन कांग्रेस को हमारी बात माननी पड़ेगी। अब कांग्रेस क्या करेगी, फिर से पिछलग्गू बनेगी या फिर अकेले लड़ेगी, और अकेले लड़ेगी तो फिर हार का सामना करेगी। यही सवाल आज bihar में एम एल सी चुनाव है, महागठबंधन में फिर से तनाव है। उपचुनाव में हुआ था हाथ और लालटेन में तनाव।
चरण जाते भक्त रही है, उसको कुछ पता है भक्त। जैसे बात हुई कि हाल चाल क्या है, कैसे है, कहाँ है, हमका सब ठीक है। और ऑल इंडिया पार्टी आपकी पार्टी है, बड़ा गर्व है।
कुशेश्वरस्थान पर कांग्रेस को मिला था गहरा घाव।
से bihar विधानसभा से के उपचुनाव के लिए निम्न दो नामों की राष्ट्रीय जनता दल की ओर से उम्मीदवारों की घोषणा करता हूं।
एक सीट तो फाइनल है, हम समझते हैं दूसरा सीट भी हम लोग लड़ेंगे।
दोनों सीट पर राजद अपने प्रत्याशी का अनाउंसमेंट कर रही है, बहुत ही आश्चर्यचकित है।
मैं इस बात को कह रहा हूं कि पीछे आगे जाने का, किसी को पीछे आगे की बात कहाँ हो रही है? ये तो चुनाव है और उन्मादियों को हराने का एक सबसे बड़ा मिशन है।
अब चौबीस सीटों के लिए होने हैं एम एल सी चुनाव। एम एल सी चुनाव में भी आरजेडी ने नहीं दिया कांग्रेस को भाव।
निश्चित रूप से कांग्रेस को कंप्रोमाइज करना चाहिए और जो राजद तय करता है उसको स्वीकार करना चाहिए। नहीं, हर धर्मता किसी की भी नहीं चलती है और जिसका आधार वोट है उसके अनुसार ही चलना चाहिए।
अब एम एल सी चुनाव के बहाने कांग्रेस आरजेडी में बढ़ा तनाव।
निश्चित रूप से कांग्रेस को कंप्रोमाइज करना चाहिए और जो राजद तय करता है उसको स्वीकार करना चाहिए।
कांग्रेस अपनी बात करेगी, दूसरे अपनी बात करें, राजद स्वतंत्र है अपनी बात करने के लिए, पर कांग्रेस अपनी बात करेगी।
MLC चुनाव है, महागठबंधन में तनाव है। जी MLC चुनाव है, महागठबंधन में तनाव है और तनाव आरजेडी और कांग्रेस के बीच। bihar में वैसे तो कौन सी सियासी पार्टी कब किसका दोस्त बन जाए किसका दुश्मन कहा नहीं जा सकता है, लेकिन एक पार्टी है जो दोस्त बने या दुश्मन रहती है दूसरे के रहमो करम पर, कांग्रेस। पिछले तीन दशकों से ज्यादा से अपनी सियासी जमीन तलाश रही है कांग्रेस, और स्थिति यह है कि गठबंधन में रहने पर उसे आरजेडी की हर बात माननी पड़ेगी, नहीं तो अकेले चलिए, और अकेले चलना पड़ेगा और अकेले चलने पर सिर्फ हार ही मिलती है। उपचुनाव के बाद एक बार फिर से कांग्रेस के सामने यही संकट सामने है। चौबीस सीटों के लिए होने वाले MLC चुनाव में सवाल है अब कांग्रेस क्या करेगी। तारीख चौबीस सितंबर, महागठबंधन के नेताओं ने दिखाई एकजुटता। तारीख चार अक्टूबर, महागठबंधन में महाभारत।
तारापुर और कुशेश्वरस्थान से bihar विधानसभा से के उपचुनाव के लिए निम्न दो नामों की राष्ट्रीय जनता दल की ओर से उम्मीदवारों की घोषणा करता हूं।
एक सीट तो फाइनल है, हम समझते हैं दूसरा सीट भी हम लोग लड़ेंगे।
ये दोनों सीट पर राजद अपने प्रत्याशी का अनाउंसमेंट कर रही है, बहुत ही आश्चर्यचकित है। हम लोगों ने दिल्ली भी बात की है और अगर वो वापस नहीं लेते हैं आज, तो हम लोग को कल तक हम उनको समय देंगे कि भाई वापस ले लें, नहीं लेते हैं तो हम लोग भी दोनों सीट पर तारापुर और कुशेश्वरस्थान पर कांग्रेस चुनाव लड़ेगी।
कहाँ मैं इस बात को कह रहा हूँ कि पीछे आगे जाने का, किसी को पीछे आगे की बात कहाँ हो रही है? ये तो चुनाव है और उन्मादियों को हराने का एक सबसे बड़ा मिशन है सबका।
साल दो हज़ार इक्कीस में महज दस दिनों में ही महागठबंधन खंड खंड हो गया था। महज दस दिनों के अंदर उपचुनाव की दो सीटों को लेकर सारी एकजुटता की हवा निकल गई थी। कुशेश्वरस्थान सीट पर कांग्रेस अपना उम्मीदवार उतारने की तैयारी में थी, लेकिन उससे पहले ही आरजेडी प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह ने उम्मीदवारों के नामों का ऐलान कर कांग्रेस को गहरा घाव दे दिया।
तारापुर और कुशेश्वरस्थान से bihar विधानसभा से के उपचुनाव के लिए निम्न दो नामों की राष्ट्रीय जनता दल की ओर से उम्मीदवारों की घोषणा करता हूं।
उपचुनाव में सीटों को लेकर कांग्रेस आरजेडी में तनाव इस कदर बढ़ा कि एक दूसरे के साथ हाथ मिलाकर चलने का दावा करने वाले नेता एक दूसरे पर जुबानी वार करने लगे।
भक्त यादव भक्त न रही है, उसको कुछ पता है भक्त न। ऐसे तो तेजस्वी यादव जी पूरा सब जगह घूम ही रहे हैं, उखाड़ के वही फेंक चुके हैं उनको, बाकी जो बचा है उसका हम विसर्जन कर देंगे।
तब कांग्रेस प्रभारी भक्त चरण दास ने आरजेडी से गठबंधन तोड़ने का ऐलान कर दिया था। साल बदला, तारीख बदली, लेकिन आरजेडी का रवैया नहीं बदला। आरजेडी के रवैये से लग रहा है कि वो कांग्रेस को साथ लेकर तो चलना चाहता है, लेकिन कांग्रेस का हाथ पकड़कर नहीं, हाथ को दबाकर, जिसकी झलक एक बार फिर चौबीस सीटों के लिए स्थानीय कोटे से होने वाले एम एल सी चुनाव के बहाने दिख रही है।
निश्चित रूप से कांग्रेस को कंप्रोमाइज करना चाहिए और जो राजद तय करता है उसको स्वीकार करना चाहिए।
आरजेडी नेता तेजस्वी यादव लगातार विधान परिषद चुनाव की रणनीति बनाने और उम्मीदवारों के नाम तय करने में जुटे हैं। यहां तक कि कई उम्मीदवारों के नाम फाइनल भी कर दिए गए। वहीं आरजेडी विधायक भाई वीरेंद्र ने कांग्रेस को साफ कह दिया कि जिसका जितना आधार वोट होगा वो उस सीट का हकदार होगा। कांग्रेस को नसीहत देते हुए कहा कि कांग्रेस को कंप्रोमाइज कर आरजेडी के फैसले को स्वीकार करना चाहिए। हालांकि कांग्रेस ने भी पलटवार करते हुए कह दिया, आरजेडी अपनी बात करे, कांग्रेस अपनी बात करेगी।
एकदम महागठबंधन एकजुट रहेगा और महागठबंधन को ख्याल करके जहां जिसका आधार वोट है उस अनुसार सीट का बंटवारा होगा। अब लकीर का फकीर नहीं बनना है और आरजेडी ने तय कर दिया है कि हमारा जहां जनाधार है हम वहां चुनाव लड़ेंगे, जिसका जहां जनाधार है वो चुनाव लड़ेगा।
कांग्रेस तो जिस तरह से दिख रही है कि उपचुनाव में भी उनका जो रिजल्ट आया, तो क्या ऐसी स्थिति में कांग्रेस कॉम्प्रोमाइज करने के लिए तैयार है?
निश्चित रूप से कांग्रेस को कंप्रोमाइज करना चाहिए और जो राजद तय करता है उसको स्वीकार करना चाहिए।
कांग्रेस अपनी बात करेगी, दूसरे अपनी बात करें, राजद स्वतंत्र है अपनी बात करने के लिए, पर कांग्रेस अपनी बात करेगी। हम अपने उम्मीदवारों की सूची अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी की सहमति से सदाकत आश्रम में घोषणा करेंगे। सबों को आमंत्रण है।
कोई कॉम्प्रोमाइज मूड में आप लोग हैं या नहीं?
हमने तो कह दिया कि कांग्रेस हर बूथ पे, हर गांव में अपना झंडा लेकर के अपने कार्यकर्ता के साथ खड़ा होने के लिए बिल्कुल कृत संकल्प है।
तो वहीं उपचुनाव की तरह महागठबंधन में चल रही खींचतान पर एन डी ए एक बार फिर से चुटकी ले रहा है। डिप्टी सी एम तारकिशोर प्रसाद ने कहा कि महागठबंधन को जनता से कोई मतलब नहीं है, सिर्फ अपने राजनीतिक फायदे के लिए एक साथ हैं। वहीं तारकिशोर प्रसाद ने एन डी ए के एकजुट होने का दावा भी किया।
तो देखें कि पिछले चुनाव में भी जो उपचुनाव हुआ था उसमें दोनों दलों ने किस प्रकार से आपस में लड़ाई की थी और स्वाभाविक है कि उनका महागठबंधन सिर्फ सत्ता प्राप्ति के लिए वो महागठबंधन है, कोई bihar को विकास के मार्ग पर ले जाने के लिए वो महागठबंधन नहीं है। रूप से इसकी घोषणा करेंगे, यह प्रक्रियाधीन है और एन डी ए में किसी प्रकार का कोई इस तरह की बातें तो होती नहीं है।
साफ है, कहने को विपक्ष भले ही बार बार एकजुट होने का दावा करे, लेकिन जब बात चुनाव और सीट बंटवारे की आती है तो एकजुटता की हवा निकल जाती है। सो आरजेडी कांग्रेस के बीच उपचुनाव वाला तनाव फिर से दोहराए तो कोई आश्चर्य नहीं। Bureau report, Kashish news. दरअसल विधान परिषद के चुनाव को लेकर आरजेडी भी मुखर है उपचुनाव की तरह और कांग्रेस को कोई भाव देना नहीं चाहता। कांग्रेस को सीधे सीधे दो हज़ार पंद्रह के सियासी समझौते को याद दिला रही है। आरजेडी ने मात्र चार सीटों की पेशकश कर दी, वहीं कांग्रेस नाराज है तो एमएलसी की चौबीस सीटों के लिए आरजेडी कांग्रेस में तनाव है। कांग्रेस के दावे वाले सीटों पर आरजेडी ने अपने उम्मीदवारों को उतारने की तैयारी शुरू कर दी है और इतना ही नहीं, आरजेडी की ओर से उन उम्मीदवारों को सियासी लॉलीपॉप भी थमा दिया गया है। हालांकि आरजेडी ने अभी तक उम्मीदवारों की असली सूची जारी नहीं की है, लेकिन अंदर खाने से मिल रही सूचना के बाद से कांग्रेस खेमे में तिलमिलाहट देखने को मिल रही है। अब सवाल है कि दो हज़ार पंद्रह वाला आरजेडी कांग्रेस समझौता क्या है जो आरजेडी कांग्रेस को ऑफर कर रहा है। दरअसल दो हज़ार पंद्रह में विधान परिषद चुनाव में कांग्रेस ने पूर्णिया, सहरसा और कटिहार के साथ पश्चिम चंपारण जैसी सीटों पर अपना उम्मीदवार खड़ा किया था। चार सीटें मिली थी। इस बार कांग्रेस सहरसा से भी अपनी दावेदारी वापस ले चुकी है। कारण यह है कि कांग्रेस इस बार दरभंगा, बेगूसराय, सीतामढ़ी और भागलपुर जैसी नई सीटें मांग रही है और कांग्रेस इन सीटों को हर हाल में अपने पाले में करना चाह रही है। लेकिन आरजेडी कांग्रेस के बीच भाकपा की दावेदारी से भाकपा माले की दावेदारी से इनकार नहीं किया जा सकता, जिसकी दावेदारी भागलपुर सीट पर रही है। कांग्रेस आरजेडी के नए नेतृत्व यानी तेजस्वी यादव को लालू यादव के उस बयान की याद दिला रही है जिसमें लालू ने कहा था कि कांग्रेस को विधान परिषद की सात सीटें दी जा सकती हैं। इसी आधार पर कांग्रेस ने मन बना लिया और अपनी चाहत वाली सीटों की मंशा जाहिर कर दी। कांग्रेस के अंदर से खबर यह है कि पार्टी इस बार समझौता नहीं होने की स्थिति में सात से अधिक सीटों पर अपना उम्मीदवार खड़ा कर देगी। कांग्रेस की नाराजगी की वजह से यह भी है कि जिस सीट के लिए कांग्रेस पूरी तरह तैयार है वो सीट पश्चिम चंपारण की है, लेकिन आरजेडी ने बिना सलाह के वहां से अपना उम्मीदवार तय कर दिया है और यहां बेगूसराय में भी आरजेडी के उम्मीदवार बाकायदा प्रचार में जुट गए हैं। आरजेडी की ओर से बार बार कांग्रेस को सियासी औकात दिखाया जा रहा है। कांग्रेस को मात्र चार सीटें देने की बात कही जा रही है। कांग्रेस में इस बात को लेकर नाराजगी है और bihar कांग्रेस इस बात से आलाकमान को अवगत कराने की बात कह रहा है। सवाल यह है कि कांग्रेस क्या bihar में आरजेडी की पिछलग्गू बनकर ही रह जाएगी या अपना कोई स्टैंड लेगी? अगर दोनों पार्टियों के बीच बातचीत से मसला नहीं सुलझता है तो हालात फिर से उपचुनाव वाले होते नजर आ रहे हैं।
राज्य में दरअसल विधान परिषद में कुल सदस्यों की संख्या पचहत्तर है। bihar में विधान परिषद में पचहत्तर सदस्य हैं, लेकिन इस वक्त विधान परिषद में इक्यावन सदस्य हैं। सदस्यों की संख्या इक्यावन है, पचहत्तर में से इक्यावन ही है, क्योंकि चौबीस सीटें खाली हैं। जून दो हज़ार इक्कीस में ही ये चौबीस सीटें खाली हो चुकी हैं। पंचायत चुनाव में देरी के कारण इन सीटों को नहीं भरा जा सका और अब पंचायत चुनाव खत्म हो गए तो एम एल सी चुनाव होंगे। दो हज़ार पंद्रह चुनाव में क्या हुआ था ये आपको बताते हैं। दो हज़ार पंद्रह में बी जे पी को ग्यारह, जे डी यू को पांच सीटों पर जीत मिली थी, एल जे पी को एक, कांग्रेस को एक, आर जे डी को। स्वागत है आपका, आप देख रहे हैं baat sapaat और बात कोरोना की बेकाबू होती रफ्तार की। bihar में कोरोना संक्रमण की रफ्तार तेज होती जा रही है। चौबीस घंटे में bihar में पांच हजार नौ सौ आठ नए मामले सामने आए हैं, जो दस जनवरी के मुकाबले ग्यारह सौ से ज्यादा मामले हैं। साफ है, कोरोना की बढ़ती रफ्तार बताने के लिए काफी है कि कहीं ना कहीं अभी भी कोविड गाइडलाइंस के पालन में लापरवाही बरती जा रही है। ऐसे में जरूरी है कि हम आप कोरोना से लड़ें, लेकिन डरे नहीं और कोविड गाइडलाइंस का सख्ती से पालन करें।
पूरे देश भर में इन दिनों कोरोना के मामले तेजी से बढ़ रहे हैं। बात bihar की करें तो यहाँ भी मामले लगातार बढ़ रहे हैं। इस तीसरी लहर में मामले तो काफी तेजी से बढ़ रहे हैं, लेकिन राहत की बात यह है कि हॉस्पिटलाइजेशन की दर बहुत कम है। बढ़ते संक्रमण की दर के बीच सबसे ज्यादा जरूरी है हमारा व्यवहार, जो कोविड गाइडलाइन के अनुरूप है या नहीं, क्योंकि सरकार एक तरफ मुकम्मल व्यवस्था और कड़ाई से गाइडलाइन का पालन करवाने की बात कर रही है, तो दूसरी ओर हमारी आपकी भी जिम्मेदारी बनती है कि सजग और सतर्क रहें, डरे नहीं और किसी भी तरीके से पैनिक ना करें। अगर हम कोविड के तीसरी लहर में संक्रमण के बाद के लक्षण की बात करें तो पहली और दूसरी लहर से अलग और कम है, जो राहत की बात है। आइए ग्राफिक्स के माध्यम से जानते हैं पहली, दूसरी और तीसरी लहर के बीच के अंतर को। पहली लहर, इसमें गंध और स्वाद गायब हो जाता था। दूसरी लहर में भी गंध और स्वाद गायब हो जाता था। वहीं तीसरी लहर में गंध और स्वाद बरकरार रहता है। पहली लहर में सूखी खांसी होती थी, दूसरी लहर में भी सूखी खांसी होती थी। वहीं तीसरी लहर में खांसी और कफ दोनों होता है। पहली लहर में छाती में संक्रमण होता था, दूसरी लहर में भी छाती में संक्रमण होता था। तीसरी लहर में छाती में संक्रमण नहीं पाया जा रहा। पहली लहर में तेज बुखार होता था, दूसरी लहर में भी तेज बुखार होता था। वहीं तीसरी लहर में मामूली बुखार देखा जा रहा है। पहली लहर में बेहद कमजोरी होती थी, वहीं दूसरी लहर में भी बेहद कमजोरी होती थी। तीसरी लहर में मामूली कमजोरी देखी जा रही है। पहली लहर में अगर सांस के तकलीफ की बात करें तो कुछ लोगों को सांस में तकलीफ थी, वहीं दूसरी लहर में ज्यादातर लोगों को सांस में तकलीफ की शिकायत हुई। वहीं तीसरी लहर में ना के बराबर सांस की तकलीफ देखी जा रही है।
और सबसे अहम बात, पहली लहर में भर्ती दर उच्च थी, दूसरी लहर में भी भर्ती दर उच्च थी और तीसरी लहर में भर्ती दर बेहद निम्न है। इसके अलावा डॉक्टरों की भी माने तो इस बार के संक्रमण में अच्छी बात यह है कि ज्यादा परेशानी नहीं हो रही है, लेकिन इसके साथ ही हमें और भी सतर्क रहने की जरूरत है ताकि जल्द से जल्द संक्रमण की दर कम हो।
घबराने की जरूरत नहीं है। जो डेल्टा वायरस था ये कोविड में लंग को इन्फेक्ट करता था और इससे लोग सीधे आई सी यू में पहुंच जा रहे थे। लेकिन जो ओमिक्रॉन वायरस है ये फैलता तो जल्दी है, लेकिन ये ज़्यादा खतरनाक नहीं है। ये सिर्फ हमारे गले तक सीमित रहता है और लोगों को गले में खराश, गले में दर्द, गले में सूजन, बोलने में दिक्कत, सांस फंसा, आवाज़ फंसा फंसा ऐसा रहना या इसके साथ बुखार या दर्द ही हो सकता है, लेकिन उनकी जान नहीं जा सकती।
इस बार जिस तरह से प्रसार बढ़ रहा है, सरकार भी अलग अलग तरीके अपना रही है ताकि संक्रमण किसी भी तरीके से कम हो। इसी कड़ी में अब आपदा प्रबंधन प्राधिकरण जनप्रतिनिधियों, एन सी सी और जीविका दीदियों को बारह जनवरी से ऑनलाइन प्रशिक्षण देगा ताकि ग्रामीण क्षेत्रों में लोग जागरूकता फैला सकें। कुल मिलाकर ये कहा जा सकता है कि तीसरी लहर के बढ़ते रफ्तार पर लगाम लगाने के लिए सरकारी कवायद के साथ साथ आम लोगों को भी डरने के बजाय सतर्क और सजग रहने की जरूरत है। Bureau report, Kashish news.
तो कोविड गाइडलाइंस का पालन करिए, सतर्क रहिए और सुरक्षित रहिए। इसी के साथ baat sapaat में आज बस इतना ही। नमस्कार।